हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise-10.5। तो ये वाला हमारा Question Number-1 रहेगा। तो Question Number-1 क्या कहता है, construct the right angle triangle P Q R. एक हमें राइट एंगल ट्राइंगल बनाना है where measure of angle Q is equals to 90 degree, Q R is equals to 8 centimetre and P R is equals to 10 centimetre. यहाँ पे हमें एक एंगल दे रखा है और दो साइड दे रखी हैं। तो सबसे पहले इसका हम एक रफ फिगर बना लेते हैं। तो हम मान लेते हैं ये है पी क्यू आर, ठीक है। यहाँ पे ये एंगल दे रखा है 90 डिग्री का और क्यू आर दे रखा है 8 सेंटीमीटर, पी आर दे रखा है 10 सेंटीमीटर। तो इस तरह का हमें ट्राइंगल बनाना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक बेस लाइन बना लेते हैं। और बेस लाइन के लिए हमें क्या चाहिए होता है, एक साइड चाहिए होती है। अब यहाँ पे एक तो ये साइड है और एक ये साइड है, तो हम बेस में ये वाली साइड बनाएंगे क्योंकि इसके साथ एंगल भी है। इसके साथ एंगल नहीं है तो इसलिए इसको नहीं बनाएंगे, इसी को बनाएंगे। तो यहाँ पे बेस में जो हम लाइन बनाएंगे 8 सेंटीमीटर की, तो हम बना लेते हैं इस तरह से। तो ये 0 से स्टार्ट करेंगे और ये 8 तक, ठीक है। ये दे रखा है आर, ये दे रखा है क्यू और इसकी लेंथ दे रखी है 8 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे इस एंगल को हम मेजर कर लेते हैं और ये आएगा 90 डिग्री। तो यहाँ पे इसको इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे इस तरह से पॉइंट लगा देंगे। तो इसको प्रोटेक्टर से भी मेजर कर सकते हैं और 90 डिग्री एंगल जो है उसको हम कंपास से भी मेजर कर सकते हैं। जो इसका परपेंडिकुलर आता है ना, उसी को हम राइट एंगल बोलते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ मिला देंगे। तो ये आ जाएगा हमारा इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पी पॉइंट ढूंढना है, तो क्या करना है, ये देखो क्यू है ना, यानी ये जो लाइन है ये ये वाली है। अब इसकी लेंथ तो कोई दे नहीं रखी है, लेकिन ये वाली की लेंथ दे रखी है, यानी पी आर की लेंथ दे रखी है। तो अब हम क्या करेंगे, कंपास में ये वाली डिस्टेंस फिल कर लेंगे। तो कंपास में हम 10 सेंटीमीटर फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये है 0, 0 के ऊपर हमने इसकी निडल रखी और इसको 10 सेंटीमीटर तक खोल लेना है इस तरह से। ये आ गया 10 सेंटीमीटर। अब हम क्या करेंगे, इस आर के ऊपर इस निडल को रखेंगे इस तरह से और एक आर्क बनाएंगे इस तरह से जो इस लाइन को काट दे। तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट मिल जाएगा और यही पॉइंट होगा P। तो इस पॉइंट को हम मान लेते हैं ये है P। इस पॉइंट को हम इस पॉइंट के साथ मिला देंगे तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, इस तरह से। ठीक है, तो ये हमारा एक ट्राइंगल तैयार हो गया। तो ट्राइंगल कैसे हमने तैयार किया, ये सबसे पहले हमने क्या किया, एक बेस लाइन बनाई, और बेस लाइन कौन सी ली, जिसके साथ एंगल भी था, और उसके बाद में हमने एंगल बनाया, और फिर जो है ये जो साइड दे रखी थी इतनी डिस्टेंस हमने कंपास में फिल करके एक आर्क बना ली, और फिर जो आर्क जिस पॉइंट पे कट करता ना उस पॉइंट को हमने इसके साथ मिला दिया, तो हमारा एक ट्राइंगल बन गया। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।